नमस्कार दोस्तों, पिछला हफ्ता मैक्स पेन का हफ्ता था। पिछले हफ्ते रिकॉर्ड मात्रा में बिटकॉइन की ईटीएफ की सेलिंग भी हुई। मैंने इसकी पूरी डिटेल हमारे जो दूसरा यूट्यूब चैनल है क्रिप्टो मिलियनेयर रोहित शर्मा, उस पर आप वीडियो कोई भी प्ले करके देखिए, आपको डिस्क्रिप्शन में हमारा पेट्रियन चैनल मिलेगा, जो हमारा फ्री मेंबरशिप चैनल है, जिसमें हम दिन में चार पांच अपडेट्स देते हैं, वहां पर दी थी। अब यहां पर बड़ा सवाल ये बनता है कि क्या आने वाला हफ्ता, कल से जो मंडे शुरू है, बिटकॉइन वापसी करेगा? क्या ऑल्ट कॉइन्स और ब्लीड करते रहेंगे? माइक्रो स्ट्रैटेजी की परचेज जो है 700 मिलियन डॉलर्स की बिटकॉइन की, जो अगले हफ्ते मोस्ट लाइकली हो जाएगी, क्या वो इस समुद्र के तल को ऊपर उठाएगा जिसमें सभी कश्तियां यानी कि ऑल्ट कॉइन्स अच्छा परफॉर्म करेंगी? मेरा नाम है Rohit Sharma, Satoshi Stacker India में आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। कुर्सी की पेटियां बांध लीजिए, क्योंकि एक बहुत दर्द भरे सफर के बाद, दर्द भरे हफ्ते के बाद, जैसे मैं कहता हूं कि सबसे डार्क नाइट के बाद सबसे जल्दी सुबह होती है। जब सबसे ज़्यादा अंधेरा होता है उसके बाद सुबह होने के चांसेस ज़्यादा हैं। यहाँ पर ये जो है मैक्स पेन, ये ऑलमोस्ट हमारे ऑरेंज बॉक्स तक चली गई थी। मेरा दिल धक धक कर रहा था, मेरे कुछ एक स्टॉप लॉसेस 63,000 पर थे, बट बिटकॉइन ने रिवर्सल लिया। कल ठीक ठाक दिन था, और या फिर हम ये कहें कि इस पूरे वीकेंड पर बिटकॉइन एक स्टेबल कॉइन की तरह परफॉर्म कर रहा था, जो कि 69,000 डॉट पर कभी सौ डॉलर ऊपर कभी सौ डॉलर नीचे, मोस्टली वो सिक्सटी, सिक्सटी सिक्स थाउजेंड, माफ कीजिएगा, सिक्सटी सिक्स थाउजेंड डॉलर्स के ऊपर ही रहा। That is a good sign. Orange box से हम करीब तीन परसेंट दूर थे, बच गए। बकरे की अम्मा कब तक खैर मनाएगी वाली फीलिंग आ रही थी, बट ठीक है, बच गए। अब माना जा रहा है कि अगर मार्केट सब सही रही, और माना क्या जा रहा है हम आपको तथ्यों के साथ बताएंगे, तो वीडियो, वीडियो में बने रहिएगा। तीन चार तथ्य बताएंगे जो इस हफ्ते के लिए थोड़े से क्रिटिकल है। बैकग्राउंड अगर बताएं, अगर आपको हिस्ट्री नहीं पता, अगर आप छुट्टी पर गए हुए थे तो ये क्या हुआ, तो बेसिकली <clears throat> जेरोम पॉवेल ने मार्केट को मंगलवार को स्पूक आउट कर दिया कि भैया हम इस साल सिर्फ एक रेट कट करेंगे। मार्केट तीन रेट कट मारने मान रही थी, और मैं अपने जो हमारा paid membership, free membership channel है क्रिप्टो मिलियनेयर रोहित शर्मा पेट्रियन के ऊपर, उस पर मैं लगातार कमेंट्री देता आ रहा हूं कि सरकारें झूठ बोलती हैं, जेरोम पॉवेल की बात का विश्वास ना करें। आगे बढ़ते हैं टेक्निकल चार्ट्स में, जरा गियर बदलते हैं। यहां पर मैं आपको एक यूनिक बुलिश डाइवर्जेंस की बात करूंगा। अगर आप नीचे देखेंगे फोर आवरली टाइम फ्रेम पर स्टॉकेस्टिक आरएसआई, स्टॉकेस्टिक आरएसआई नीचे ऊपर जा रहा है और बिटकॉइन नीचे जा रहा है। अक्सर बहुत कम होता है, एक तरह से धूप निकली और बारिश हो रही है वैसी वाली बात है। तो स्टॉकेस्टिक आरएसआई ऊपर जाना, बिटकॉइन का नीचे जाना बुलिश डाइवर्जेंस है। आई थिंक बिटकॉइन का रिवर्सल इसलिए हमें अपनी आंखों के सामने फोर आवरली टाइम फ्रेम पर देखने को मिल रहा है। That is one technical indicator short term में जो ट्रेंड रिवर्सल दर्शा रहा है। अगर हम वन आवर पे देखेंगे <clears throat> तो वन आवर पे आप देखेंगे, जैसे मैंने कहा कि बिटकॉइन स्टेबल कॉइन की तरह नजर आ रहा है, बिल्कुल साइडवेज है। अगर मैं ये टॉप से टॉप को और बॉटम से बॉटम को मिला दूं तो एटलीस्ट ऐसा लग रहा है कि इस जो इस range one hourly time frame पर वेरी शॉर्ट टर्म की जो रेंज है उससे भी एक ब्रेकआउट हमें दिखता हुआ यहाँ पर दिखाई दे रहा है। गुड दैट हम यहाँ पे पाँच छः घंटे इसके बाहर बिता चुके हैं, पहले तो चार पाँच घंटे इस लाइन के समानांतर ही चलते रहे। That is also very good news कि ट्रेंड रिवर्सल हो रहा है। तो हमारे पास दो फोर आवरली टाइम फ्रेम पर और वन आवरली टाइम फ्रेम पर थोड़े से ग्रीन सिग्नल है कि चीज़ें अच्छी दिख रही हैं। इथीरियम के बारे में मैं लगातार बोलता आ रहा हूँ पिछले तीन चार महीनों से। ऑल्ट कॉइन्स के बारे में नहीं, ऑल्ट कॉइन्स के लिए मैंने चेतावनी दी थी, अगर आपने वीडियो नहीं देखी हो तो जरूर देखना, एक हफ्ते पहले ही चेतावनी दी थी, और कई ऑल्ट कॉइन्स उसके बाद तीस चालीस पचास परसेंट गिरे हैं। इसलिए मैं आपको कहता हूँ कि आपको इस चैनल को Satoshi Stacker India को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबानी है ताकि आपको चेतावनियां पता चलें कि कब ऑल्ट कॉइन से निकलना है। और साइंटिफिक कारण बताया था उस वीडियो में, उस वीडियो का टाइटल ही चेतावनी था, ठीक है। तो अब आप इन चीज़ों को ऑब्वियसली मत लीजिए कि स्टॉक मार्केट ऊपर जा रहा है, बिटकॉइन ऊपर जा रहा है तो ऑल्ट कॉइन्स भी ऊपर जाएंगे, नहीं। मार्केट में बहुत सारे फैक्टर्स हैं जो एक एसेट को ऊपर लेके जा सकते हैं और दूसरी एसेट को नीचे लेके भी जा सकते हैं। <clears throat> यहाँ पर हम बात कर रहे हैं दोस्तों वेल कैपिचुलेशन की। अगर आप देखेंगे वेल्स के द्वारा की गई सेल ऑफ अभी हाल फिलहाल में हाईएस्ट लेवल पर थी, बट मैं इसको बहुत पॉजिटिव लूंगा। ये अगर आप देखेंगे ये मोटा मोटा ग्यारह बारह तेरह जून के आसपास का है, जब भारी मात्रा में वेल्स ने सेल ऑफ किया, बट प्राइस जो है बिटकॉइन का, जी हाँ, सत्तर हज़ार इकहत्तर हज़ार के आसपास था, अभी सिक्सटी सेवन थाउजेंड डॉलर से उतना नहीं गिरा। इतनी भारी मात्रा में वेल्स के अकाउंट जो हैं डिक्लाइन हुए हैं। <clears throat> बिटकॉइन काफ़ी समय से, ऑलमोस्ट लंबे समय से जो है ये अपनी स्ट्रेंथ दिखा रहा है कि वेल्स के सेल ऑफ के बाद भी बिटकॉइन का प्राइस स्टेबल रहेगा, क्योंकि मैं हमेशा से कहता हूं बिटकॉइन का नेटवर्क इतना डिसेंट्रलाइज होता जा रहा है, राइट, क्योंकि हजारों लाखों करोड़ों उपभोक्ता अब ईटीएफ्स के थ्रू खरीद रहे हैं, तो ऐसा नहीं कि कोई एक व्यक्ति या किसी शिट कॉइन की तरह उसको तेजी से गिरा सकता है। अगर आप पिछले दस दिन में देखिए पचास हजार बिटकॉइन बेचे जा चुके हैं three point three billion dollars worth के, इस ट्वीट की अगर माने तो, राइट। तो उसके बावजूद भी प्राइस कितना गिरा है, पचास हजार बिटकॉइन का मतलब थ्री बिलियन डॉलर्स की सेल, मतलब मार्केट कैप में तीन सौ चार सौ बिलियन डॉलर का गिरावट आना चाहिए, और आया कितना, मुश्किल से पचास साठ बिलियन डॉलर की मार्केट कैप का गिरावट। तो बिटकॉइन एक बहुत ही स्टेबल एसेट है, राइट। यहां पर एक और important, very very important chart जो है बिटकॉइन का प्राइस और माइनिंग में आने वाली कॉस्ट, एवरेज बिटकॉइन को माइन करने में कितना पैसा लगता है। <clears throat> आप देखेंगे कि बिटकॉइन का प्राइस जो कि ऑरेंज लाइन है वो अक्सर माइनिंग की कॉस्ट के ऊपर ही रहता है, यानी कि बिटकॉइन माइनिंग करना है वो बिटकॉइन से सस्ता रहता है। और नेचुरली अदरवाइज इतने हज़ारों लाखों माइनर जो है वो क्यों बिटकॉइन माइन करेंगे अगर एक बिटकॉइन को माइन करने में जो खर्चा आता है वो ज़्यादा आए, और वो खर्चा खाली इलेक्ट्रिसिटी कॉस्ट नहीं है, वो हैश रेट और उसका कॉम्पिटिशन भी है, राइट। तो आप देखेंगे जो जो मैंने ऑरेंज या टील कलर के, सॉरी बेज कलर के जो बॉक्सेस बना रखे हैं वो वो दिखाते हैं जब थोड़े से समय के लिए ब्लू लाइन यानी कि बिटकॉइन, बिटकॉइन की जो कॉस्ट है माइनिंग की वो ऑरेंज लाइन के ऊपर चलेगी, यानी कि बिटकॉइन का प्राइस जो है ऑरेंज लाइन वो माइनिंग से कम हो गया, माइनिंग रिवॉर्ड से कम हो गया। आप समझ गए होंगे मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ, और ये बहुत कम समय तक रहता है। आप जूम इन करें तो हाल फिलहाल में ब्लू लाइन यानी कि cost of mining a bitcoin is higher than the price of bitcoin itself. और ये बहुत बड़ा, इसको मैं माइनर्स कैपिचुलेशन कह लीजिए, काफ़ी दिनों से मैं आपको बताता आ रहा हूँ एक हफ्ते भर से कि पिछले पूरे हफ्ते माइनर्स कैपिचुलेशन हुई थी, और ये सिर्फ एक हफ्ते का काम है, यानी कि कहें तो आपको पहले दिन से जब से माइनर कैपिचुलेशन हुई थी बताना शुरू कर दिया गया था। और माइनर्स जो हैं वो फिर भी बिटकॉइन के सबसे बड़े होल्डर्स हैं जो आज माइन करके रिवॉर्ड ले रहे हैं और जिनके पास पिछले बिटकॉइंस भी पड़े हुए हैं। कल कुल मिला के कलेक्टिवली मेरे ख्याल से शायद एक मिलियन के करीब जो स्टोरेज है वेयर हाउस है, जो आ, क्या कहेंगे उसको, जो होल्डिंग है बिटकॉइन की, वो माइनर्स के पास है। तो माइनर्स की कैपिचुलेशन खत्म होते ही बिटकॉइन बहुत तेजी से ऊपर निकल के जाएगा। तो ये तीनों चीज़ें मैंने आपको बतानी थी। अब मैं ज़रा रुख करूंगा ऑल्ट कॉइन्स की तरफ। ऑल्ट कॉइन्स के लिए हमारा स्पेशल यूट्यूब चैनल है क्रिप्टो मिलियनेयर रोहित शर्मा, जहां पर मैं ऑल्ट कॉइन के एंट्री पॉइंट्स, सेलिंग प्राइस, सब कुछ, प्राइस टारगेट सब बताता हूं। पर वहां पर आज शाम को मेरी वीडियो आने वाली है कि वाई अवॉइड ऑल्ट कॉइन्स, क्योंकि लोगों को सीधी बात समझ नहीं आती। मैंने हफ्ते भर पहले इसी चैनल पर Satoshi Stacker India पर एक वीडियो डाली थी कि चेतावनी है, ऑल्ट कॉइन से दूर रहें। लोगों ने शायद ध्यान से नहीं दी। अब मैं ऑल्ट कॉइन बाय ऑल्ट कोईन जाकर आपको एक वीडियो बनाऊंगा आज शाम को क्रिप्टो मिलियनेयर रोहित शर्मा पर, हमारे दूसरे चैनल पर, क्योंकि आज मैंने हमारे जो पेड मेंबर्स हैं पेट्रियन के, उनके साथ एक वन ऑन वन कॉल करी, आठ लोगों के साथ वन ऑन वन कॉल करी। आठ में से आठ लोगों ने मुझे कहा कि वो आज ब्रेड खरीदना चाहते हैं। तो ये मुझे दर्शाता है कि अधिकतर लोग बहुत ज़्यादा हेलुसिनेट हो जाते हैं, मंत्रमुग्ध हो जाते हैं एक, एक बिटकॉइन को, एक क्रिप्टो को, एक ऑल्ट कॉइन को स्टैंड आउट देखते हुए कि यार ये पंप हो गया अब मैं खरीद लूँ। तो वो रिटेल यूजर्स की टेंडेंसी है buy high and sell low. जैसमी के ऊपर भी मैंने क्रिप्टो मिलियनेयर रोहित शर्मा पर इसीलिए वीडियो बनाई थी, बल्कि वहां पर लोग मुझे, मैं आज किसी को बता रहा था कि मुझे कोई कह रहा है अमेजॉन का कॉइन आया, मैंने कहा नहीं भैया अमेजॉन क्यों कॉइन निकालेगा। वो इतना कन्विंस्ड है कि मुझे कह रहा है नहीं आपको नहीं पता अमेजॉन का कॉइन आया। एनीवेज ऑल्ट कॉइन्स को साइड में रखते हैं। ऑल्ट कॉइन्स के लिए हमारा दूसरा चैनल है क्रिप्टो मिलियनेयर रोहित शर्मा। तो फेड की टोन जो है उसने पिछले हफ्ते पूरा डंप निकाला, क्योंकि फेड ने कहा कि हम आ, आ, हाइक नहीं करेंगे, रेट कट नहीं करेंगे। अब देखते हैं फेड के बारे में भी मैं आपको Satoshi Stacker India इस चैनल पर बताता रहूंगा। यही इस चैनल का मेन मुख्य उद्देश्य है कि आपको मार्केट की पल्स बताई जाए कि मार्केट कहाँ जा रही है। अब यहाँ पर मार्केट एक तरीके से अच्छी जा रही है कि आ, आ, हमारे माइकल सेलर भाई साहब ने कहा है कि मैं 700 मिलियन डॉलर्स के आ, क्या बोलते हैं कन्वर्टेबल रिटायरमेंट या सीनियर सिटीजन नोट्स बना रहा हूँ, रिलीज कर रहा हूँ, जिसके चलते मैं 700 मिलियन डॉलर्स के बिटकॉइन खरीदूंगा। अब ये बहुत अच्छी बात है। जैसे मैंने कहा पिछले 10 दिनों में 3 बिलियन डॉलर की सेल ऑफ हुई है और बिटकॉइन का प्राइस थोड़ा बहुत नीचे गिरा है। 3 बिलियन के मुकाबले 700 मिलियन ज़्यादा नहीं है, बट ऊपर जाते हुए बिटकॉइन को काफ़ी प्रोत्साहन मिलता है क्योंकि शॉर्ट स्क्वीज होता है। बहुत सारे लोगों ने शॉर्ट कर रखा है। मैं बहुत खुश हूँ, मैं देखना चाहता हूँ बिटकॉइन के प्राइस को जब वो सत्तर हज़ार पर जाएगा तो इस बार शॉर्ट्स की क्या हालत होगी, क्योंकि इस बार शॉर्ट स्क्वीज होंगे और शॉर्ट स्क्वीज के टाइम पर क्या होता है, शॉर्टर्स को अपने शॉर्ट्स को <clears throat> हेज करने के लिए, बचाने के लिए बिटकॉइन खरीदना पड़ता है। तो इसके लिए उसके बाद एक रैली आती है। उम्मीद है कि अगर इस बार बिटकॉइन सत्तर हज़ार जाता है जो इस हफ्ते जाना चाहिए, तो बिटकॉइन के प्राइस को चौहत्तर तक जाने में ज़्यादा मशक्कत नहीं होगी अगर शॉर्ट स्क्वीज चालू रहता है। अगर शॉर्ट समझदार हैं और वो अभी अपने शॉर्ट्स क्लोज कर देते हैं। यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ हेज फंड्स की, बड़े बड़े शॉर्टर्स की। मैंने दो तीन वीडियोस पहले आपको बताया था कि कैसे फंडिंग रेट नेगेटिव है, ई टी एफ्स को, शॉर्ट्स को फंड करने के लिए इंसेंटिव दिया जा रहा है वगैरह वगैरह। उसके लिए आप उम्मीद करता हूँ आप रोज़ वीडियोस देखते हैं ताकि आप अहेड रहें। जिन्होंने हमारी शुक्रवार को वीडियो देखी थी उनको कोई डाउट नहीं है, वो पहले से उनको पता था ये सेल ऑफ होने वाला है और वो उसके लिए प्रिपेयर थे।
एनी हाउ दोस्तों, आ, कल हम शनिवार को वीडियो नहीं बना पाए, इसीलिए हमने गिव अवे को स्थगित करके अगले शनिवार को हम दो गिव अवेज देंगे, दो लोगों को हम इनाम देंगे। और गिव अवे का सवाल जो है दोस्तों, माइकल सेलर ने अभी हाल ही में एक बिटकॉइन का प्राइस टारगेट दिया था, वो एक किसी कॉन्फ्रेंस में बोल रहे थे। दोस्तों माइकल सेलर को लोग सीरियसली नहीं लेते, नहीं लेते। मैं आपको बता रहा हूँ, आपके और मेरे जीवन काल में शायद पाँच या दस साल में ही माइकल सेलर जो है माइक्रो स्ट्रेटजी के, वो दुनिया के सबसे रईस आदमी होंगे। वो इसलिए नहीं कि उन्होंने कहा है बिटकॉइन आठ मिलियन जा रहा है तो बिटकॉइन वाकई आठ मिलियन जाएगा। मैं बोलता हूँ अगर बिटकॉइन आधा मिलियन या एक मिलियन भी चला जाता है, वो टॉप टेन या टॉप ट्वेंटी में शुमार रहेंगे। और अगर आप इस बात से वाकफियत रखते हैं कि माइकल सेलर का आठ मिलियन डॉलर्स का बिटकॉइन टारगेट जो है वो फ्रूटाइल है, वो होप संभव है, उस संभवता के बेसिस पे ही हमारे जो बिटकॉइन के बैग्स हैं वो हमें बहुत ज़्यादा सर्वसक्षम और रिटायरमेंट के लिए रेडी बना सकते हैं। इसलिए रिटायरमेंट के लिए मैंने अलग चैनल जो हमारा क्रिप्टो मिलियनेयर रोहित शर्मा वो बनाया है, उस पर मैं एक और वीडियो डालने वाला हूँ कि एक तो बिटकॉइन पर आप कैसे रिटायर हों, बिटकॉइन ओनली कैसे लें, और उसके में टैक्सेस वगैरह के बारे में, वॉलेट्स कैसे क्रिएट करते हैं, डिसेंट्रलाइज्ड यूएसडीटी कैसे खरीदते हैं, वो सब चीज़ें मैं वहाँ पर कवर करने वाला हूँ। तो आप जाके उस चैनल को ज्वाइन कीजिए, अपना ख्याल रखिए। तो यही आज का गिव अवे सवाल था कि माइकल सेलर का क्या टारगेट है बिटकॉइन का, और टाइप कीजिए, टाइप करने से मैनिफेस्टेशन, मैनिफेस्टेशन आती है। आप आठ मिलियन छोड़िए, आप आठ हज़ार, एट हंड्रेड थाउजेंड डॉलर्स भी अगर बिटकॉइन का प्राइस आता है तो हम में से काफ़ी लोग, एटलीस्ट मैं तो रिटायरमेंट ले लूँगा इसी उम्र में, छत्तीस या सैंतीस की उम्र में, राइट। तो यही हमारा गंतव्य है, हमें अपनी रिटायरमेंट के लिए जल्दी जाना है, पचपन पे नहीं होना है। उसको हम पंद्रह साल, बारह साल, चौदह साल, सत्रह साल जितना उसको प्रीपोन कर पाएँ, तभी हम इतना रिस्क ले रहे हैं, उसका कुछ फ़ायदा, अदरवाइज हम क्यों अपना टाइम वेस्ट करते हैं क्रिप्टो पे, राइट। अपना ख्याल रखिए दोस्तों, धन्यवाद, जय हिंद।